अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बकरा ईद दावत स्पेशल कच्चे कीमे के seekh kabab की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं तवे पर। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, चटपटे चटखारेदार। अगर आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो ये रेसिपी बनाकर उनको खिलाइए, सच में आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और बिना टूटे बिना फटे हम परफेक्ट kabab बनाकर तैयार करेंगे। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। तो सबसे पहले हम यहाँ पर kabab का मसाला बनाएंगे। तो इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, वन टेबल स्पून साबुत धनिया चाहिए और चार हरी इलायची लेनी है, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, वन टीस्पून ज़ीरा लेना है और हाफ टी स्पून काली मिर्च लेनी है। पाँच ले लिए हमने सूखी साबुत लाल मिर्च और Kabab Chini के पीस लिए हैं। देखिए हमने दस ले लिए हैं। Kabab Chini इस तरह की होती है, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। एक फुल जावित्री का लेना है, चार लौंग लेनी है। तो ये मसाले जाएंगे, ये हमारा Kabab मसाला हो जाएगा। ये Kabab मसाले से kabab इतने टेस्टी इतने लजीज बनेंगे ना, सच में आप हैरान हो जाएंगे। अब इसको एक मिक्सी जार में डालना है और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। तो देखिए हमारा जो Kabab मसाला है वो बनकर तैयार हो चुका है। आप इस Kabab मसाले को ज़्यादा बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर देखिए एक किलो के गोश्त के लिए बनाया है, तो हमने यहाँ पर एक किलो मटन लिया है। देखिए इसमें आपको फैट लेना है, ये बाइंडिंग का काम करता है। इसमें कोई भुने चने का आटा, कोई बेसन वगैरह हम नहीं डालेंगे। जैसे कि बाज़ार में हम लाते हैं ना kabab, तो उसमें कोई भुने चने का आटा या कोई बेसन वगैरह नहीं डाला जाता है। इसमें सौ ग्राम फैट डलवाइए, मतलब चिकनाई इस तरह से। और साबुत इस तरह से हमने गोश्त भी ले लिया है। अब इसको अच्छे से धो लिया हमने, उसको ड्राई कर लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर इसका कीमा बनाया। तो कीमा हमें देखिए एकदम बारीक नहीं बनाना है, हमें थोड़ा सा मोटा रखना है, क्योंकि जो मार्केट वाले kabab होते हैं ना, थोड़ा मोटा कीमा होता है तो अच्छा टेस्ट देते हैं। अगर हम बिल्कुल आ, मतलब बारीक कर देंगे तो थोड़ा सा आटे जैसे लगते हैं kabab, तो उसमें इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो यहाँ पर मैंने कीमा बना लिया था। इसको हमने एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। इससे जो हमारे kabab है ना एकदम परफेक्ट बनेंगे, टूटेंगे नहीं। तो मैंने दो घंटे के लिए रखा था। अब इसमें one teaspoon chaat masala powder add कर दिया, वन टीस्पून नमक ऐड कर देना है और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। और जो हमने Kabab मसाला बनाया है ना वो सारा ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने एक किलो की क्वांटिटी का बनाया है। और अब इसमें ऐड करेंगे हम प्याज। तो देखिए दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, इसको हमने चॉपर में डालकर बारीक सा चॉप कर लिया। उसके बाद एक कपड़े में डालकर इसका सारा पानी निचोड़ दिया। तो इस तरह से हमने ड्राई प्याज लिए हैं। और यहाँ पर लिए हमने छः हरी मिर्च, इसको हमने कूट लिया है। आप चाहें चॉपर में डालकर बारीक चॉप कर लीजिएगा। और दो मुट्ठी हमने यहाँ पर हरे धनिया ले लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। इंग्रेडिएंट लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जो भी मैंने यूज़ किए हैं तो आप चेक कर लीजिएगा। अब देखिए खूब अच्छी तरीके से इसकी मिक्सिंग करनी है, क्योंकि हमने दो घंटे के लिए फ्रिज में भी रख दिया था। इस तरह से एकदम ग्लेस वाला कीमा बन जाएगा, तो इससे आपके kabab बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिक्स किया है। उसके बाद यहाँ पर हाफ टी स्पून आ, मीठा सोडा यानी खाना सोडा ऐड किया है मैंने। इससे kabab एकदम जूसी बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे और कीमा एकदम यहाँ पर जब हम मिक्स कर करेंगे ना तो वो गल सा जाएगा, रेशा रेशा हो जाएगा इस तरह से। तो देखिए हमने अच्छे से इसको इसको मिक्स कर लिया। पाँच से छः मिनट खूब अच्छे से आटे के तरीके से हमने इसको गूंदा, मतलब मिक्स किया। अब ये रेडी है। यहाँ पर हम kabab लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पेंसिल का यूज़ किया है, पेंसिल पर लगाएंगे क्योंकि सीख जो है बारबेक्यू की जो सरिया होती है ना वो हर किसी के पास नहीं होती, क्योंकि हम घर में बनाते हैं ना ही कोयले होते। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। तो देखिए जितना बड़ा आप kabab लगाना चाहें उतना बड़ा आप पोर्शन लीजिए कीमे का, उसका एक बॉल बनाइए और इस पर लगा लीजिए। तो देखिए ये एक kabab हमारा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब एक दूसरी ट्रिक बताऊंगी मैं कि किस तरह से आप इसको बना सकते हैं और भी ईजिली, क्योंकि यूट्यूब पर ये बहुत वायरल हो रहा है। एक ब्लॉगर हैं, उन्होंने ये ट्रिक बताई थी, तो वहीं से मैंने देखा है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर कर दूं। तो देखिए यहाँ पर हमने पोर्शन ले लिया कीमा का, इसको एक बॉल का शेप दे दिया। अब यहाँ पर इस तरह से जो पॉलीथीन है ना उसको कट काट कट कर लिया, थोड़ा सा पानी लगाया, पानी ज़रूर लगाइएगा वरना kabab चिपक जाएगा। और देखिए इस तरह से हमने इसको kabab का शेप दे दिया। बहुत ईजीली ये kabab बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने सभी kabab तैयार कर लिए हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट kabab बने हैं। अब इनको करेंगे हम फ्राई। तो यहाँ पर मैं शैलो फ्राई करूँगी। एक तवा रख लिया है, इस पर ऑयल डालेंगे। तो शैलो फ्राई करना है, उसी हिसाब से आप इसमें तेल डाल लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर kabab अरेंज कर देंगे, जितने भी आते हैं उतने आप लगाते जाइए। बाकी सिकने के बाद श्रिंक होते हैं तो ये जगह कर देंगे, तो थोड़े थोड़े हम और लगाते जाएंगे। अब देखिए पहले हमने तेल को बहुत अच्छा गर्म कर लिया, उसके बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर दिया। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें कबाबों को सेकना है, बिल्कुल लो नहीं करना है फ्लेम को। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें कबाबों को 10 मिनट उलट पुलट कर कर सेकना है, ताकि kabab कच्चे भी ना रहें और अच्छे से सिक जाएं, जले नहीं। तो देखिए हमने खूब अच्छे से इसको उलट पुलट कर दिया और इसमें जगह बनती गई, तो हमने और kabab लगा दिए। ये देखिए इस तरह से अब देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये kabab सिक रहे हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर। अब जो सिक गए हैं उनको हमें बाहर निकाल लेने हैं। ये देखिए खूब अच्छे से ये सिक चुके हैं, कलर भी अच्छा आ गया है, अंदर से भी सिक गए हैं। तो इसको एक प्लेट में निकालते जाएंगे और बाकी के भी हम इसी तरह सेक लेंगे। तो बस यहाँ पर हमारे सभी kabab रेडी हो चुके थे, तो बस इनको सर्व कर लेंगे। ये देखिए एकदम बेहतरीन से ये seekh kabab बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं, या मैं आपको तोड़कर भी दिखाऊंगी, जूसी हैं बहुत, ऐसा नहीं है कि सूखे सूखे बने हैं। ये देखिए एकदम जूसी मॉइस्ट, और जब इसको खाए थे ना हम लोगों ने, सच में बहुत अच्छे बहुत अच्छे टेस्टी बने थे। तो यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा लेमन जूस, और बस इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए। मैंने इसको लाइव में आपको तीन तरह की चटनी बनाना सिखाई थी, तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने ये बारबेक्यू वाली चटनी आपको बनाना बताई थी। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।